नमस्कार दोस्तों, RAONE Stock Market में आप सभी का स्वागत है। तो आज इन्वेस्ट करो कल आराम करो कंसेप्ट के साथ वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों इस वीडियो में देखने वाले छोटे से स्मॉल कैप कंपनी के बारे में जिसका नाम है Akashdeep Metal Industries Ltd। तो यहाँ पे कंपनी ने बहुत ही बड़ा अनाउंसमेंट किया है। कंपनी ने अनाउंसमेंट किया स्टॉक स्प्लिट का। तो आपको यहाँ पे एक के बदले दस मिलेंगे या फिर एक के बदले पाँच मिलेंगे या फिर एक के बदले एक शेयर मिलने वाला है, वो देखने वाले। लेकिन वीडियो के स्टार्ट में डिस्क्लेमर, कोई भी स्टॉक लेते हैं तो खुद का स्टडी ज़रूर कीजिए। देखिए कोई भी स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करते तो सबसे पहले चेक कीजिए कंपनी का बिजनेस, क्योंकि कंपनी के बिजनेस में सब कुछ होता है। अगर कंपनी का बिजनेस अच्छा रहेगा तो हंड्रेड एंड वन परसेंट आपको स्टॉक आगे जाके बहुत ही बड़े तगड़े रिटर्न दे सकता है। तो जैसे कि जो कंपनी काम करती है यहाँ पे फाइनेंस सेक्टर में कंपनी काम करती है, जैसे कि इन्वेस्टमेंट करना किसमें, stocks, होल्ड, बाय, डिबेंचर, ऐसे कंपनी का यहाँ पे मेन बिजनेस है। देखा जाए तो कंपनी का जो मेन बिजनेस है ठीक ठाक बिजनेस है बोल सकते हैं। आने वाले समय में Stock Market बड़ा बन सकता है, उसके बाद स्टॉक का प्राइस भी बड़ा बन सकता है। लेकिन अभी तो फिलहाल स्मॉल कैप कंपनी तो थोड़ा थोड़ा करके इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। तो यहाँ पे अनाउंसमेंट क्या किया है कल के दिन में, यहाँ पे कंपनी अपना यहाँ पे बोर्ड का मीटिंग लेने वाले हैं। यहाँ पे मंडे के दिन यहाँ पे 12 दिसंबर तारीख बोला गया, तो 12 दिसंबर को कंपनी यहाँ पे स्टॉक स्प्लिट के लिए कंसिडर करने वाले। अगर स्टॉक स्प्लिट हो जाता है तो आपको मे बी एक के बदले 10 या फिर एक के बदले 5 या फिर एक के बदले एक शेयर मिल सकता है। तो ये डिपेंड रहता है फेस वैल्यू के ऊपर। अभी तो फेस वैल्यू इसका दस रुपये, अगर कंपनी फेस वैल्यू इसको चेंज करके एक रुपये करते तो आपको एक के बदले दस शेयर मिल सकते हैं। अगर यहाँ पे फेस वैल्यू पाँच रुपये की जाते तो एक के बदले आपको एक शेयर मिल सकता है। अगर फेस वैल्यू के यहाँ पे दो रुपये की जाता है तो एक के बदले पाँच शेयर मिल सकते हैं। तो देखना पड़ेगा फेस वैल्यू क्या किया जाता है। अगर एक के बदले एक मिलेगा तो इसका फेस वैल्यू चेंज करके आपको यहाँ पे किया जाएगा पाँच, लेकिन आपको एक के बदले दस शेयर देना है तो यहाँ पे फेस वैल्यू चेंज होकर क्या हो जाएगा, पाँच रुपये हो जाएगा। तो बारह दिसंबर को यहाँ पे पता चलेगा कि कंपनी क्या करने वाले, क्या अपने शेयर को एक के बदले दस शेयर देगी या फिर एक के बदले पाँच शेयर देगी। लेकिन हमेशा मैं कहता हूँ जो बोनस स्प्लिट का जो फ़ायदा रहता है हमेशा लॉन्ग टर्म के लिए रहता है। एक एग्जाम्पल से समझ लेते हैं, for the example Wipro company ऐसा समझते हैं कि उसका जो स्टॉक का प्राइस है हंड्रेड रुपये और आपके पास थाउजेंड शेयर्स है। कंपनी ने क्या किया, वन रेस्ट वन का बोनस दिया तो क्या हो जाएगा, आपके डीमैट अकाउंट पे सीधा दो हज़ार शेयर्स हो जाएंगे, क्योंकि डबल हो जाते हैं कभी भी बोनस मिलता है तो। लेकिन प्राइस आधा हो जाता है, इन्वेस्टमेंट उतना ही रहता है, यहाँ पे नंबर ऑफ शेयर्स बढ़ते हैं। तो ऐसा कंपनी ने वापस से वन रेस्ट वन का बोनस दिया तो क्या हो जाएगा, फोर थाउजेंड शेयर्स हो जाएंगे। ऐसा कंपनी ने चार बार किया, आपको यहाँ पे चार बार बोनस दिया वन रेस्ट वन का, तो आपके लास्ट टाइम कितना हो जाएगा, सोलह हज़ार शेयर्स हो जाएंगे। लेकिन आपने इनिशियल स्टेप पे कितने शेयर्स बाय किए थे, सिर्फ थाउजेंड शेयर्स बाय किए थे, लेकिन चार बार बोनस मिलने के बाद यहाँ पे शेयर्स हो गए सोलह हज़ार। तो इसका फ़ायदा क्या होता है, इसका फ़ायदा होता है लॉन्ग टर्म के लिए। अगर कंपनी ने एक रुपये का डिविडेंड यहाँ पे अनाउंस किया तो क्या हो जाएगा, सीधा सेविंग अकाउंट पे आपके सोलह हज़ार रुपये आ जाएंगे डिविडेंड के। यही फ़ायदा होता है लॉन्ग टर्म के लिए। शॉर्ट टर्म के लिए इसका फ़ायदा नहीं होता। शॉर्ट टर्म के लिए आपका स्टॉक का प्राइस आधा हो जाता है, इन्वेस्टमेंट उतना ही होता है, लेकिन नंबर ऑफ शेयर्स बढ़ते हैं। ये तो हो गया बोनस के फायदे नुकसान। क्या बोनस के चक्कर में कोई भी स्टॉक में एंट्री लेने नहीं लेने? सबसे पहले चेक कीजिए कंपनी के balance sheet, fundamental, long term के लिए कर्जा कितना है, जीरो मतलब एक रुपये का भी कर्जा नहीं। शॉर्ट टर्म के लिए कितना है, सिर्फ पचास लाख का कर्जा है। तो यहाँ पे जो कर्जा है यहाँ पे कंट्रोल में एक अच्छा साइन बोल सकते हैं, छोटी कंपनी फिर भी ज़्यादा कर्जा नहीं कंपनी के ऊपर। तो नेक्स्ट पॉइंट कौन सा है, नेट प्रॉफिट। तो देख सकते हैं पिछले तीन साल से जो नेट प्रॉफिट है यहाँ पे बढ़ रहा है। इस बार कंपनी को हुआ था फोर्टी टू लैक्स का नेट प्रॉफिट। अगर यहाँ पे कंपनी आने वाले समय में नेट प्रॉफिट मेंटेन रखते हैं तो स्टॉक में एक बहुत ही बड़ा धमाका हो सकता है, स्टॉक रॉकेट बन सकता है। लेकिन वापस एक बार कहना चाहूँगा, जो स्टॉक है यहाँ पे बहुत ही छोटी कंपनी है, ऐसे स्टॉक जब भागते हैं तो लगातार यहाँ पे रिटर्न देते जाएंगे देते जाएंगे। लेकिन जब भी कुछ ख़राब न्यूज़ आएगी या फिर Stock Market में क्रैश हो जाएगा, स्टॉक आराम से पचास से साठ परसेंट गिर सकता है, यह आपके माइंड में होना चाहिए। तो यहाँ पे जो पैसा लगाएंगे थोड़ा थोड़ा करके एस I P mode में सीखने के लिए पैसा लगाए, लेकिन खुद का स्टडी ज़रूर कीजिए। ये तो था आज का वीडियो। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर सकते हैं और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर।